अनुपमा और अनुच की होने वाली है शादी क्या होगा आध्या का रियाक्शन शृती का होगा पर्दा फाश क्या मान लवर्स को आखिर कार देखने को मिर ही जाएगी उनकी फेवरिट जोड़ी आईए बताते हैं आपको स्टापलिस की मशूर शो अनुपमा से चुड़ी एक चौका देने वाली खबर नमस्कार मैं हूँ हिमानी और आप देख रहे हैं इंस्टरफीर पिछले वीडियो में हमने आपको बताया था कि आध्या के सामने आने वाला है शृती का सच और वो ये बात अनुझ को भी बता देगी लेकिन अब जो होने वाला है उसे सुनकर शायद आपको यकीन ना पिछले 5 सालों से अनुझ जुदाई का गम जेल रहे हैं और आब एक दूसरे के सामने होकर भी वो अपने प्यार का इजहार नहीं कर सकते जहां एक तरफ अनुझ आत्या से बंधा है तो भाई अनुपमा अपनी जिम्मेदारियों से लेकिन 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 हर रात के बाद सुभह तो आती ही है और सारे मानलवर्स के लिए होने वाली है ये एक सुहानी सुभह जब आएगी दोनों के मिलन की खबर जी हां आगे आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि कैसे शुती की सच्चाई पता चलने के बाद अनुझ बिखर जाएगा ऐसे में उसका सहारा कोई और नहीं बलकि उसकी अनुपमा को सपोर्ट वैसे ही आज उसकी मुश्किल की घड़ी में अनुपमा उसका साथ द दोनों आजाएंगे एक दूसरे के गरीब और एक बार फिर अनुपमा की मांग में सिंदूर भरकर वो उसे अपना बना लेगा, जी हां सारी बंदिशें सारी मुश्किले भुला कर दोनों एक दूसरे के हो जाएंगे पहले जहाँ शृती की तरफ अपनी जिम्मेदारी और लगाओं से बन्धा था अनुच तो वहीं अब उसकी सच्चाई ने अनुच के पैरों की बेडियां खोल दी है और वो एक बार फिर अपनी अनुच का हो जाएगा पहले शृती की सच्चाई और फिर अनुच से अपने पॉप्स की शादी के बारे में सुनकर छोटी अनुच को लगने वाला है जोरदार छटका शृती का असली जहरा देखने के बाद उसे अपनी गलती का एहसास होगा और वो अनुच से मांगेगी अपने किये की माफी वहीं दूसरी तरफ जब वनराज को इस बारे में पता चलेगा तो उसे 440 वोल्ट का जटका लगना तो तैय है पिछले 5 सालों में अनुपमा और अनुच की दूरियों से वो बेहत हुश था और उसे लगने लगा था कि अब वो दोनों हमेशा हमेशा के लिए एक दूसरे से अलग होगे लेकिन उनका ये मिलन वनराज को पिलकुल रास नहीं आएगा और वो चिड और जलन में क्या करेगा ये दिखने के लिए आपको आगे आने वाले अपिसोट का इंतजार करना होगा इस इस धिशने की तरफ में जी रहे इस कंबल के लिए फाइनलली खुशी की घड़ी आ ही गई है पहले में अनुज और अनुपमा ने सारी मुश्किलों के खिलाब जाकर करी थी शादी और अपने रिष्टे को दिया था एक ना और अब इतने साल बाद एक बार फिर मान का होगा मिलन लेकिन शुती इतने आसानी से हार मानने वालों में इससे नहीं है और इसलिए उसकी चालों का कैसे अनुज और अनुज मिलकर देते हैं जब आप ये देखना दिल्चस्प होगा अनुपमा से जोड़ी लेटेस्ट अबडेट्स के रिए फॉलूर सब्स्राइब करें इंस्टाफीट और हमारा बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस करें